हाई, आज हम बात करेंगे face reading के कैसे हम face reading से कुछ facial expressions देखकर जान पाते हैं कि एक person का personality के आज एक छूटा से example लेती हूँ, eyebrows का एक eyebrows की shape से, उसके hair के texture से क्या eyebrows का कितनी thin है, कितनी thick है क्या वो बहुत pushy है, हम ये जान पाते हैं कि एक person का planning, management और action कैसा है ये पूरी eyebrows को हम divide करते हैं 3 parts में तो ये हमारा first part हो गया, ये second part में बाला और ये third part 3 parts में divide करने के बाल, जो first part है वो बताता है कि आपकी planning कैसी है आप चीजों को कितनी अच्छी strategies बना सकते हैं क्या planning आप कर सकते हैं अगर आपने इहां के बाल प्रॉपर अच्छी शेप में हैं थिक हैं, टेक्स्टर भी अच्छा है तो आपकी planning अच्छी है आपका middle part बताता है यहां से आपके management skills के बारे में कि अगर आपको कोई चीज प्लान एक strategy प्लान करके दे दी और आप उसको execute कैसे करते हैं How do you operate that particular planning? Next is the action Third part, अगर आपका यहां तक भी बालों का बहुत अच्छा है तो आप action oriented हैं आपको कोई भी task दे दिया चाहें कुछ लोग सिफ यहां पर अगर बाल है को, मुरापक balance मुराए पला雁 भी